आज के दोर के सरकारी स्कूलों की हालत जर्जर अवस्था में पहँच चुकी है स्थिती यह है कि माता पितादी अपने बच्चों को आववस्थे सरकारी स्कूलों में पढ़ाने को मजबूर है क्योंकि सिक्षा के मंदिर के सुरक्षा के लिए कोई वैवस्था नहीं है स्कूल भवन काफी पुराने हो चुके है मतलब मरम्मत करने की या फिर स्कूल ही बंद करने की स्थिति आ चुकी है लेकिन जिंबदार अधिकारी ये सब संघ्यान में होने की बाउजूर भी कही न कहीं मामलों को नजर अंतास कर देते हैं और पच्चों का भविशे अंधिकार में जाता दिखाई पड़ता है कुछ फशास्की स्कूलों की हालत इतनी जरजर हो गई है कि देखकर लगता है जैसे शायद किसी हाथसा होने का इंतिजार हूँ हम बात कर रहे हैं अनूपूर जिले के जरजर और आववस्तिश असास किये स्कूलों की हालत की देखिए इस रुपॉर्ट में इतना ही नहीं स्कूल के बगल में शराऑ ही बंती है लेकिन जिम्मदार इस और कोईद नहीं दे रही है वहीं आपकारी और सक्षा बुठाक की अधिकारी से बात करना चाहिए और सब के पास कोई नकोई पहाना अवश्य मिलता है आपको बताते हैं बस्ते स्कूल के हेड मास्टर सहाब प्राभारी विठ्ठू लाल साहू और गुलीप एका का क्या कहना है लिए के स्कूल में इसरी बस्ते स्कूल के दी हो बगट बस्ते पहले से यहां मँख्वान Timothy सर्कार यहां गलत अब आपको रूमरू बरवाते हैं जयत्हरी वकास्थंड के खमा हर्या पंच्राइद के स्कूल पकान टोला से दरसल यहां चारों तरफ खाई है रास्ते पर कठे हैं स्कूल में अतुती सिक्षक पढ़ाने की जगा हमेशा छुटी पर रहते हैं वहीं जब छात्रों से कुछ सामान ज्यान से जुड़े सबाल पूछे गए तो कोई भी ठीक से उत्तर नहीं दे पाया इससे साफ तोर पर अनुमान लगाया जा सकता है कि छात्रों का भविश्य कैसा हुई सकता है जरा आप भी देखिए क्लेक्टर को ने पता है यह नहीं पता है यही पांच का पहड़ा पता है या कुछ पांच अच्छा तुम्हें पचार का नाम क्या है अच्छ इस गाउं के सरपंच का नाम बता रहा है वहीं अधिती सिक्षक खुस्ण से सिक्ष्टों के नियमित आने का सवाल किया गया तो उनका कहना है कि सिक्षक नियमित आते हैं जबकि अखिकत यह है कि यहां सिक्षक जादा दरव काष्प रहते हैं क्यों अच्छ वाले ध्यान ने दिया रहा है अभी अभी पार बोले हैं कोई आज कि सार चीरं मेरे नारे सकता है आप अधिती सिक्षक हो और कि अधिती सिक्षक हो दवाइन चुट्टी में समौल कौन मेडम है भी यहाँ छुट्टी में जो हैं वो श्राब मेडम आगे आपको बताते हैं सक्रा पंचायत में स्थित भरिया टूला श्रासिकी स्कूल के बारी में इस स्कूल के पीछे तालाब है रास्तों के बीच पांत परा रहता है स्कूल के आसपास बाउंडरी वॉल भी नहीं है वहीं जब अनूपोट डीपीसी सर्विस सिप्षा अभियान के अधिकारी धिमंत खेरवाल से बात की गई तो वह भी बोल मोल जबाब देते नसर आए नहीं इसमें ऐसा नहीं है परशाद का मौशम है आपने जो बताया है जिन स्कूलों को नाम हो सकता है परशाद के कारण ऐसी इस्तिती हो अगर कोई ऐसी इस्तिती है कि जहां पर मरमत की आउशकता है या कोई खराबी है तो उसको सुधार कराया जाएगा और मेरा यही मानना है परशाद के कारण ऐसी इस्तिती हो सकती है कुछ इस्कूल हमारे जिले में जो वास्तां बहुत पुराने हैं इतना ही नहीं जरा वो तस्वीर भी देखिये जहां एक, दो या तीन नहीं इनके अलाबा भी अन्ट स्कूलों की हालत बे कुछ इसी तरह ही है कर चुके सर्थ कई बार कर चुके हैं कई बार कर चुके हैं और कौन से साल में किये थे आपने अभी ही हो चुका है क्या बोले अधिकारी बोले हैं करवाती हैं दिक्षन में आते हैं अभी इस सर्थ नहीं आते हैं डीपीसी के पास सिकायत किये थे किसी और के पास क्या सबना होका कमल बडादिए अनुप पुर्से संपाता ता ओंका सेंकिर पूंट क्या